नमस्कार, मैं दिति फौजर, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari news. मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के कौशल नेतृत्व में भारत को फिट इंडिया स्वस्थ राष्ट्र बनाने की सोच के साथ कार्य किए जा रहे हैं। प्रधानमंत्री ने देश को स्वस्थ जीवन का महत्व समझाने के लिए फिट इंडिया मूवमेंट शुरू किया। इससे प्रेरणा लेकर योग और व्यायाम को लोगों ने अपनी जीवन शैली का हिस्सा बनाया है। मुख्यमंत्री ने कहा कि निरोगी जीवन के लिए युवाओं को स्वस्थ जीवन शैली अपनाने की आवश्यकता है। देश में यंग इंडिया, फिट इंडिया तथा खेलो इंडिया जैसे अभियान चलाए जा रहे हैं, जो युवाओं को स्वस्थ बनाए रखने के लिए प्रोत्साहित कर रहे हैं। CM Bhajanlal शर्मा रविवार को सांस्कृतिक युवा संस्थान और वर्ल्ड ट्रेड पार्क द्वारा आयोजित पंद्रहवें जयपुर मैराथन रेस के आयोजन अवसर पर उन्हें आमंत्रित किया गया। सीएम ने मैराथन रेस को झंडा दिखाकर रवाना किया। इस अवसर पर उन्होंने कहा है कि जयपुर में मैराथन रेस लोगों में बढ़ती खेल भावना का प्रमाण है। ये एक ऐसा आयोजन है जिससे आगामी वर्षों में भविष्य के एथलीट अच्छा प्रदर्शन करने के लिए प्रेरित होंगे। मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि ये आयोजन हमें धैर्य, संघर्ष और समर्पण के महत्व को समझाता है तथा जयपुर में समृद्ध इतिहास और संस्कृति को प्रदर्शित करेगा। मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि राज्य सरकार प्रदेशवासियों को स्वस्थ जीवन शैली के लिए प्रोत्साहित करने के लिए खेल कूद को बढ़ावा देने के लिए कार्य करेगी। प्रदेश में खेल सुविधाओं को विकसित रिपीट प्रदेश में खेल सुविधाओं को विकसित किया जाएगा और सरकारी स्कूल व कॉलेजों में खेलों के बुनियादी ढांचे का निर्माण किया जाएगा। उन्होंने कहा कि युवाओं को खेलों में अधिकतर अवसर उपलब्ध कराए जाएँगे, जिससे वे देश और दुनिया के प्रदेश का नाम रोशन करें।
देश के कोने कोने से आए ऐसी सभी मैराथन प्रेमी और इस मैराथन में भाग लेने के लिए आए ऐसे इस राजधानी के सभी धावक बंधु, मैं आप सबको इस अवसर पर बहुत बहुत शुभकामनाएँ देता हूँ, बधाई देता हूँ कि आप यंग इंडिया, फिट इंडिया और एक खेलो इंडिया, इन सभी को लेकर के आप चल रहे हैं। क्योंकि अगर हम स्वस्थ रहेंगे तो हमारा देश भी स्वस्थ रहेगा। आप हमेशा इस मैराथन में भाग लेते हैं, ऐसे उन सभी धावकों को भी मैं बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएँ देता हूँ। ये परंपरा युवाओं के लिए, आगे युवाओं को गति देने के लिए, क्योंकि आज का युवा जिस दिशा में जा रहा है, आप हमेशा देखते हैं। मैं उन युवाओं को बहुत बहुत शुभकामनाएँ देता हूँ कि जो सुबह जगकर दौड़ने के लिए जाते हैं। आज धीरे धीरे हमारी संस्कृति बदल रही है। नहीं, हमारी सुबह जल्दी पाँच बजे ब्रह्म मुहूर्त में जग करके हम व्यायाम करते थे, दौड़ते थे, लेकिन आज आप देखते हैं देर रात तक जगते हैं, सुबह लेट तक वो सोते हैं। मैं इस राजस्थान को मैं देखता हूं कि राजस्थान के अंदर जिस भी जिले में आप जाएंगे, यहाँ के युवा आपको सड़कों पर दौड़ते हुए मिलेंगे। ये राजस्थान की विशेषता है। राजस्थान और प्रदेशों से अलग है, क्योंकि इसमें आप देखते हैं हमारे कुछ जिले तो ऐसे हैं जो सैनिकों के नाम से जाने जाते हैं, क्योंकि वो तैयारी करते हैं, सेना में जाने के लिए उत्सुक रहते हैं, इसलिए वो एक उत्साह भी उनके अंदर रहता है और स्वस्थ भी रहते हैं। ये राजस्थान वीर भूमि है। मैं युवाओं से इतना निवेदन करना चाहता हूं, आइए हम सब एक अच्छे कार्य के लिए, अच्छे स्वस्थ स्वास्थ्य के लिए और अच्छे हम स्वस्थ रहें, मस्त रहें और इस देश को, इस राजस्थान को कुछ करने का एक जज्बा हमारे अंदर हो, ऐसी मैं आपसे संभावना करता हूं कि आप निश्चित रूप से राजस्थान के आने वाली अच्छी पीढ़ी हो, अच्छा काम करे, खेल के प्रति हमारा रुझान हो। और मैं एक विश्वास आपको दिलाना चाहता हूं कि खेल के लिए हम हमेशा तैयार हैं, हमारी सरकार पूर्ण रूप से तैयार है और आपको नए नए आयाम भी मिलेंगे और इस युवाओं के लिए मौका देने के लिए हमारी सरकार काम भी करेगी और हम एक युवाओं के लिए हर प्रकार के खेल के लिए जो आगे हमारे युवा हर क्षेत्र में आगे हों, हर खेल में आगे हों, ये संभावनाएं आपको आगे मिलेंगी। ये सरकार पूर्ण रूप से युवाओं के साथ है, ऐसा मेरा आप सभी से कहना है। आप इस मैराथन में भाग लेंगे। मैं आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं और जो आयोजक हैं उनको भी मैं बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं, क्योंकि ये काम ऐसा होता है मन की इच्छा के हिसाब से होता है और एक उसका उत्साह होता है इसे करने के लिए, एक भावना जागृत करनी पड़ती है। इसके लिए मैं आयोजकों को और इसमें सहयोग करने वाले उन सभी को भी धन्यवाद देना चाहता हूं कि ऐसे कार्यक्रम राजधानी में हो, नहीं पूरे प्रदेश के अंदर हो, जिससे युवाओं में उत्साह आए, उमंग आए और एक ऊंची ऊंचाइयों को हमारा राजस्थान छुए। इस शुभकामनाओं के साथ आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।